हेलो व्यूअर्स, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel quality coaching online classes में। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बच्चों Exercise-2.3 का क्वेश्चन नंबर 1 के बारे में, ठीक है। क्वेश्चन क्या है बच्चों, divide the following polynomial p x by the polynomial g x and find the quotient and remainder in each of the following. हमें कोसेंट और रिमाइंडर फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है? कोसेंट एंड रिमाइंडर। और आपके पॉलिनोमियल पी एक्स दिया हुआ है और पॉलिनोमियल जी एक्स दिया हुआ है। तो सिंपली हमें डिवाइड करना है बच्चों, जो आपने क्लास नाइन्थ में भी पढ़ा होगा, आइए उसको फिर से रिकॉल करते हैं। तो यहाँ पे आपको x cube minus three x square plus five x minus three है और जी एक्स आपका क्या है बच्चों, एक्स स्क्वायर माइनस टू है। इसे डिवाइड करना है तो यहाँ पे कुछ बातों का ध्यान रखना है, क्या स्टेप्स हैं उसी से आप सीखोगे। स्टेप वन में हमें देखना होता है कि डिग्री वाइज चीज़ें अरेंज हैं कि नहीं है, ठीक है। यहाँ फाइव एक्स माइनस थ्री है, डिग्री वाइज चीज़ें अरेंज हैं कि नहीं, जैसे एक्स थ्री सबसे हाईएस्ट डिग्री है, फिर उससे कम पावर वाला टू, फिर उससे कम पावर वाला वन, ये चीज़ आपको देखना होता है। वैसे ही आपके डिवाइजर में भी ये चीज़ देखना होता है कि यहाँ पे पावर वाइज चीज़ें अरेंज है कि नहीं, वेरिएबल पावर वाइज अरेंज है या नहीं। अब बच्चों इसको डिवाइड करने का स्टेप क्या होता है बच्चों, कि जो भी पहला है आपका वैल्यू उसको डिवाइड कर लेंगे हम लोग किससे, एक्स स्क्वायर से। किससे, एक्स स्क्वायर से। जब डिवाइड किया तो क्या आया, एक्स। ये हमारा क्या बन गया, कोसेंट। क्या बन गया, कोसेंट। हम ऊपर लिख लेते हैं, ठीक है ना, एक्स हो गया। क्या हो गया, एक्स हो गया, ठीक। अभी जो एक्स आया है बच्चों, इस एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे पूरे डिवाइजर में, किससे, पूरे डिवाइजर में, ठीक है। तो इस बात को आप जान जाइए कि जब भी इससे इसका पूरे में मल्टीप्लाई करते हैं पूरे डिवाइजर में, पहला वाला वैल्यू हमेशा सेम आएगा, एक्स क्यूब, ठीक है। फिर देखिए plus minus minus two x, क्या आ गया, टू एक्स। तो अब देखिए टू एक्स आया तो मैं यहाँ नहीं लिखूंगा, क्यों, क्योंकि टू एक्स कहाँ है, यहाँ पे है, तो यहाँ पे मैं मेंशन करूंगा minus two x, okay. Second step में क्या होता है बच्चों, सिंबल चेंज हो जाता है, यहाँ प्लस है तो क्या हो जाएगा माइनस, यहाँ माइनस है तो क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, ओके। अब इसको सॉल्व करेंगे तो एक्स एक्स क्यूब क्या हुआ, कैंसिल हो गया, और यहाँ पे minus three x square copy हो गया, और ये हो गया प्लस प्लस सेवन एक्स, क्या हो गया सेवन एक्स, और यहाँ है माइनस थ्री है, क्या है बच्चों यहाँ पे माइनस थ्री है, ठीक है। अब क्या करेंगे, फिर अगला स्टेप क्या है बच्चों, यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट स्टेप में क्या करने वाले हैं, minus three x square, minus three x square को डिवाइड कर लेंगे किससे, एक्स स्क्वायर से।
तो क्या हुआ, ये कैंसिल हो गया, क्या बचा? माइनस थ्री तो ऊपर हो जाएगा माइनस थ्री। अब इस माइनस थ्री का मल्टीप्लाई क्या होगा? पूरे में होगा, ठीक है? तो इसको हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं, यहाँ से इसको पूरे को इसमें, फिर इसका मल्टीप्लाई पूरे को इसमें यहीं पे कर लेंगे, ठीक है? तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर पहला वाला बताया था ना, सेम आता है, सेम हो गया, ओके है? फिर माइनस माइनस प्लस और थ्री टू जा सिक्स, तो यहाँ पे सिक्स आया है तो थ्री के नीचे लिखेंगे, कहाँ लिखेंगे बच्चों? थ्री के नीचे। अगेन साइन चेंज करेंगे, माइनस है तो प्लस हो जाएगा, प्लस है तो माइनस हो जाएगा। आपका पहला वाला क्या हो गया? कैंसिल हो गया। यहाँ पे बचा क्या बच्चों? प्लस सेवन एक्स और ये माइनस माइनस, ओके। अब ध्यान दो, यहाँ से अगर हम आगे करने जाएंगे तो क्या हो जाएगा? फ्रैक्शन में हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो क्या कि दिस इज कोसेंट है ना, and this is remainder, okay. ये आपका कोसेंट हो गया, ये x माइनस थ्री और ये क्या हो गया? सेवन एक्स। तो सेकेंड पार्ट क्या है बच्चों? जी एक्स है x square plus one minus x और पी एक्स है x power four minus three x square plus four x plus five. इसको सॉल्व करना है। तो इसमें सबसे पहली चीज क्या करना होगा, आपको डाटा को अरेंज करना होगा, ठीक है ना। डाटा को अरेंज करते समय आप ध्यान दोगे क्या करना है आपको। तो यहाँ पर पावर टू है, यहाँ पावर वन है, तो इसको हम लिख सकते हैं क्या, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और प्लस वन, ये हो गया। यहाँ पे देखोगे फोर है, टू है, वन है, लेकिन एक्स का पावर थ्री नहीं है। इसका मतलब हम यहाँ लिख सकते हैं क्या बच्चों, माइनस जीरो इंटू एक्स का पावर थ्री माइनस, यहाँ प्लस रखो या माइनस रखो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है ना। Minus three x square plus four x plus five. फिर से मैं बता दूं क्या मैंने किया है, यहाँ पे एक्स क्यूब मिसिंग था तो मैंने लिख दिया जीरो इंटू एक्स क्यूब, क्योंकि इसकी पूरी वैल्यू कितनी होती है, जीरो ही होती है, ओके है। अब ये आपको सिस्टमेटिक दिख रहा है, four three two one five, ठीक है, ये भी सिस्टमेटिक आपको दिखने लगा। अब बस सॉल्व करना है, आइए सॉल्व करते हैं। तो एक्स स्क्वायर से एक्स पावर फोर को डिवाइड करेंगे पहले, तो क्या आया बच्चों, एक्स स्क्वायर आया, ओके है। एक्स स्क्वायर मेरा कोसेंट में लिखा जाएगा, ठीक। अब इस एक्स स्क्वायर से इन तीनों में मल्टीप्लाई करना है, किसमें करना है, तीनों में। तो पहला वाला मैंने क्या बताया था, सेम आएगा, फिर एक्स स्क्वायर इंटू एक्स करेंगे तो एक्स का पावर थ्री आएगा और plus minus minus x cube आएगा, ओके। फिर देखो प्लस और प्लस प्लस करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस एक्स स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे साइन चेंज होता है, साइन चेंज मैंने बताया यहाँ क्या होता है, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस है तो प्लस हो जाएगा, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, साइन चेंज हो गया। अब क्या हो गया, ये वाला सारा कैंसिल हो गया और यहाँ पे क्या हुआ, प्लस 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 है तो यहाँ पे एक्स क्यूब ही हो जाएगा, क्योंकि तो पूरा जीरो होता है, इसकी कोई वैल्यू होती नहीं है। अब यहाँ पे माइनस माइनस प्लस तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, प्लस फोर एक्स और प्लस फाइव, ये मैंने कॉपी कर लिया ऊपर से।
ओके, फिर एक्स स्क्वायर का एक्स क्यूब से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा बच्चों, आपका आ जाएगा प्लस एक्स आ जाएगा, है ना। एक्स स्क्वायर का एक्स क्यूब से डिवाइड किया तो क्या आ गया, प्लस एक्स आ गया। प्लस एक्स का पूरे मल्टीप्लाई करेंगे तो x cube minus x square, है ना, x into x, x square plus minus minus, फिर प्लस एक्स क्या हो जाएगा, plus x. Therefore sign change होगा, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, और प्लस है तो माइनस, ठीक है। साइन चेंज कर दिया, एक्स क्यूब एक्स क्यूब क्या हो गया, कैंसिल, प्लस माइनस माइनस, इसलिए यहाँ पे माइनस थ्री एक्स स्क्वायर हो गया, और ये माइनस प्लस माइनस, इसलिए यहाँ क्या हो गया, प्लस थ्री एक्स हो गया, और ये प्लस फाइव। समझ में आ रहा है ये कैसे हो रहा है ना, सिंपली कैलकुलेशन है केवल, ठीक है। फिर एक्स स्क्वायर को जब इससे डिवाइड किया तो क्या आएगा बच्चों, माइनस थ्री आ गया, क्या आ गया, माइनस थ्री। अब माइनस थ्री जब आया तो इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा माइनस थ्री एक्स स्क्वायर। देखो पहला वाला सेम होता है ना, हमेशा आगे बंद करके पहला वाला सेम लिख देना चाहिए। Minus minus plus, plus three x, फिर minus plus minus three one जा थ्री। और फिर नेक्स्ट क्या है, साइन चेंज करना, तो ये हो गया प्लस, ये हो गया माइनस और ये हो गया प्लस। साइन चेंज करने से क्या फर्क पड़ा, तो माइनस प्लस माइनस ये कैंसिल हो गया, plus minus minus three x से थ्री एक्स कैंसिल हो गया, प्लस प्लस ये हो गया तो हो गया प्लस एट। अब हम कह सकते हैं यहाँ पे कि ये मेरा क्या है, कोसेंट है, और ये मेरा क्या है, रिमाइंडर है, है ना। ये कोसेंट हो गया और ये रिमाइंडर हो गया। तो समझ में आया होगा बच्चों अभी कि कैसे स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को सॉल्व करना है। आइए एक और क्वेश्चन है थर्ड वाला, उसको भी देख लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन आपके सामने है, यहाँ पे जी एक्स जो दिया है वो दिया है टू माइनस एक्स स्क्वायर, तो हम इसको लिख सकते हैं minus x square plus two, okay. यहाँ पे दिया है एक्स का पावर फोर, तो हम यहाँ लिख सकते हैं एक्स का पावर फोर। अब यहाँ पे दो वैल्यूज गायब है, थ्री का भी गायब है, टू का भी गायब है, तो मैंने लिख दिया यहाँ पे क्या, प्लस जीरो इंटू एक्स का power three plus zero into x का power two minus five x plus six हो गया। अब आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो माइनस एक्स स्क्वायर जब एक्स फोर को डिवाइड करेगा बच्चों, एक्स फोर को डिवाइड करेंगे किससे, माइनस एक्स स्क्वायर से, तो क्या आएगा, माइनस एक्स स्क्वायर आएगा। क्या आएगा, माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है ना। ये कैसे हो रहा है समझ में आ रहा है ना, पावर टू क्या हुआ, लेस हो गया, फोर में से तो टू बचा, तो ये हो गया माइनस एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पे क्या आएगा बच्चों, एक्स का पावर फोर, फिर minus plus minus minus plus minus, और क्या आ गया, टू एक्स स्क्वायर, क्या आ गया, two x square, two x square, ठीक है ना। अब यहाँ पे साइन चेंज होगा, माइनस है तो क्या हो जाएगा बच्चों, प्लस हो जाएगा, ये प्लस है तो माइनस हो जाएगा, ये कैंसिल हो गया, ठीक है। और यहाँ पे क्या हुआ, ये आपका हो गया plus two x square, okay.
यहाँ इसको लिखने का कोई मतलब है नहीं क्योंकि ये सब जीरोस है, वैल्यू जीरो है। आगे क्या है, माइनस फाइव एक्स है, प्लस सिक्स है बच्चों, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है, फिर से क्या बचा, प्लस टू एक्स स्क्वायर आया, तो प्लस टू एक्स स्क्वायर में से आपने क्या किया, माइनस एक्स स्क्वायर डिवाइड किया, तो क्या आया आपका, माइनस टू आया। क्या आया, माइनस टू। माइनस टू मैंने यहाँ लिख दिया, ठीक है। अब इस माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस प्लस, पहला वाला क्या आता है, सेम आता है, मैंने बताया था ना, plus minus minus, plus minus क्या हो गया बच्चों, माइनस हो गया, तो यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस फोर। क्या हो गया बच्चों, माइनस फोर, ठीक है। अब यहाँ पे ये हो जाएगा प्लस और ये हो जाएगा माइनस, साइन चेंज, तो ये कैंसिल हो गया। यहाँ क्या बचा, माइनस फाइव एक्स और प्लस प्लस कितना हो जाएगा, टेन। कितना हो जाएगा, टेन। तो अब ये, अब आगे हम करेंगे तो क्या हो जाएगा, फ्रैक्शन में चला जाएगा। तो मैं कह सकता हूँ क्या कि ये मेरा कोसेंट है, है ना, और ये मेरा क्या है, रिमाइंडर है, ठीक है, क्लियर है। ये आपका रिमाइंडर है, वो क्या हो गया आपका, कोसेंट हो गया। ये पूरी वैल्यू आपकी कोसेंट कहलाएगी, ठीक है। तो इसी तरीके से क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। अगर समझ में आ गया तो फटाफट लाइक बटन प्रेस कर दो, और क्लियर हुआ हो, कोई भी डाउट हो तो कमेंट कर सकते हैं। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल सब्सक्राइब कर लो। एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर लो, जिससे प्रॉपर नोटिफिकेशन मिलेगा आपको जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा। Thank you.